हेलो एवरीवन, मैं विक्रांत आप सभी का competition community में स्वागत करता हूं। अब तक हमने जो भारतीय दार्शनिक संप्रदाय जो थे, दर्शन के जितने संप्रदाय थे उनमें से नास्तिक दर्शन को देख लिया। अब आस्तिक दर्शन के जो षड दर्शन हैं उनको चालू करेंगे हम। उनको देखेंगे कि उनमें क्या-क्या सिद्धांत दिए गए हैं, उनसे हमारी परीक्षा के लिए क्या उपयोगी तथ्य निकल सकते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे न्याय वैशेषिक दर्शन। न्याय और वैशेषिक दोनों एक दूसरे के पूरक होने के कारण इनको साथ में पढ़ा जाता है। पहले हम न्याय पढ़ेंगे, उसके बाद वैशेषिक दर्शन को पढ़ेंगे। आइए सबसे पहले देखते हैं कि न्याय दर्शन क्या है। न्याय दर्शन के प्रतिपादक कौन हैं? न्याय दर्शन के प्रतिपादक जो हैं महर्षि गौतम हैं और वैशेषिक दर्शन के प्रतिपादक महर्षि कणाद है। अब देखते हैं कि न्याय दर्शन एक्चुअल में है क्या और वह कहता क्या है। न्याय का अर्थ क्या है? वह प्रक्रिया जिसके द्वारा मस्तिष्क किसी निष्कर्ष पर पहुंच जाता है न्याय कहलाता है। अर्थात आप जैसे कोई भी चीज़ देखते हैं, कोई भी सिद्धांत देखते हैं, कोई भी सामग्री देखते हैं, उसके बारे में आप चिंतन करते हैं, क्या वह सत्य है या सत्य नहीं है। अब इन दोनों पे आप एक निष्कर्ष पे तो पहुंचेंगे कि या तो वो सत्य है या वह सत्य नहीं है। तो आपका जो भी निष्कर्ष निकले वही आपका क्या कहलाएगा, जो फाइनल रिजल्ट पे पहुंचेंगे न्याय कहलाएगा। मुख्यतः प्रमाणों की चर्चा के कारण इसे प्रमाण शास्त्र कहा जाता है, क्योंकि हम न्याय पे कैसे पहुंचेंगे, उस निष्कर्ष पे कैसे पहुंचेंगे, हम जब तक उसको भाई प्रमाणित नहीं करेंगे कि वह सत्य है या असत्य है, उसको चाहे स्वीकारें चाहे अस्वीकारें, दोनों के लिए हमको उसको तथ्यात्मक उसकी सिद्धि करनी पड़ेगी, तर्कपूर्ण उसकी सिद्धि करनी पड़ेगी। इसलिए इसे प्रमाण शास्त्र कहा जाता है। क्यों? क्योंकि उस तर्कपूर्ण सिद्धि के लिए हमें प्रमाण की आवश्यकता होगी। अब इसके प्रतिपादक तो महर्षि गौतम हैं, ये हमने जान लिया। महर्षि गौतम का एक अन्य नाम है अक्षपाद। इसी के नाम के कारण इस दर्शन को अक्षपाद दर्शन भी कहा जाता है, न्यायशास्त्र भी कहा जाता है, प्रमाण शास्त्र भी कहा जाता है। इसके काफ़ी सारे नाम हैं, क्योंकि इसका जैसा स्वरूप है उस हिसाब से इसके नाम होते हैं। तर्कशास्त्र की आधारशिला जो है प्रमाण है, प्रमाण पे आधारित है, इसीलिए वो आगे चल के जो हम न्याय दर्शन जो है वह तर्कशास्त्र बन जाता है। हम उस पे प्रमाण जैसे ही डालते जाते हैं, हर चीज़ों को प्रमाणित करते जाते हैं, उसे तर्कपूर्ण सशक्त बनाते जाते हैं, तो वह तर्कशास्त्र बन जाता है। न्याय दर्शन का आधार क्या है? न्याय सूत्र।
जिसके रचयिता कौन हैं? महर्षि गौतम हैं। न्याय सूत्र में सारे सिद्धांतों का वर्णन किया गया है कि आपको तर्क कैसे करना है, प्रमाण क्या है, प्रमा क्या है, भाई प्रमाणों के प्रकार क्या हैं, आपके सारे सिद्धांत जो हैं न्याय सूत्र में दिया गया है। अब इसके बाद हम देखते हैं कि जो दार्शनिक साहित्य थे, जो न्याय दर्शन के जो साहित्य थे, उनको दो भागों में विभाजित किया गया। एक तो प्राचीन न्याय और एक है नव्य न्याय। प्राच्य न्याय में क्या होता है कि जो महर्षि गौतम ने कहा हुआ था, जो तर्कपूर्ण बातें बताई हुई थी, उसको फॉलो करने वाले उसे प्राचीन न्याय या प्राच्य न्याय कहते हैं। और जो बाद में नव्य न्याय जो है, गंगेश उपाध्याय नामक एक व्यक्ति हुए, वो भी काफ़ी प्रकांड विद्वान थे। उनके द्वारा जो तत्व चिंतामणि एक ग्रंथ लिखा गया, उसके बाद के जितने भी साहित्य आए सबको नव्य न्याय में रखा गया। तो ये तत्व आधारित थे और गौतम जो थे तर्क आधारित थे। ये गंगेश उपाध्याय ये कैसे इसके प्रतिपादक बने, उसकी कहानी भी बड़ी रोचक है। हालांकि उसका इस विषय से कोई लेना देना नहीं है, हमारे एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से कोई इम्पोर्टेंट नहीं है, बट इनका नाम आया है तो भाई उनके नाम की सार्थकता क्या है, क्यों इनको इतना महत्व दिया जाता है, वो हम जान लेते हैं। गंगेश जो थे बचपन में, जो आज बोलते हैं ना बिल्कुल डफर बच्चा है, इसको कुछ नहीं आता है, कुछ भी नहीं कर सकता है, उनका बचपना वैसा था। तो उनके पेरेंट्स ने क्या किया, उनको उनके ननिहाल में भेज दिया कि यह, क्योंकि उनके मामा काफ़ी ही ज़्यादा प्रकांड थे और उनके काफ़ी सारे शिष्य थे, उनको वो शिक्षा देते थे, उन्हें काफ़ी ज़्यादा वेदों का और उपनिषदों का ज्ञान था। तो इसके कारण जो था उन्हें वहाँ भेज दिया गया। लेकिन वहीं वहाँ जाके भी उनकी रुचि पढ़ाई में नहीं रहती थी, वो पढ़ाई में सबने प्रयास किया लेकिन उनका ध्यान नहीं जाता था। तो उन्हें क्या किया गया, छोटे मोटे कामों को, जैसे उस समय चिलम पीते थे तो चिलम के लिए आग लाना या और भी चीज़ें करना, पानी लाना, पानी भरना, इन सब कामों के लिए उनको रख लिया गया था। तो इसी दौरान क्या होता है, एक रात में उनके मामा के एक शिष्य थे जो बहुत ही ज़्यादा प्रिय शिष्य थे, उनको क्या है रात में चिलम या कुछ पीने की इच्छा हुई, तो उन्होंने गंगेश को उठा के बोला तुम व्यवस्था करो। वह सारी व्यवस्था करता है लेकिन उसके पास अग्नि नहीं रहती है वहाँ। तो वह देखते हैं उनके शिष्य जो रहते हैं दूर में कहीं आग जल रही होती है, उस छोटे से बच्चे को वो बोलते हैं कि वहाँ जाके तुम आग ले आओ। अब वो बच्चा अनमने ढंग से जाता है, वहाँ देखता है कि वो तो एक शमशान घाट है जहाँ किसी की चिता जल रही है, वहाँ एक व्यक्ति है।
तो वहाँ जाता है धीरे धीरे डरते हुए और जाके उनको अपनी व्यथा बताता है कि मुझे यहाँ से आग ले जाना है। तो वो जो व्यक्ति रहते हैं, पता नहीं कौन रहते हैं, बट वो व्यक्ति जो है उस बालक को ज्ञान देते हैं, कुछ ही दिनों में उसे प्रकांड बना देते हैं, उसे गूढ़ ज्ञान प्रदान करते हैं। वह बालक जो है कुछ दिनों पश्चात जब अपने गांव जाता है, सभी लोगों ने जो है उसको सोच लिया था कि किसी पशु ने खा लिया होगा या उस समय जो बातें बोलते थे ना, भूत प्रेत का साया होगा, तो उन्होंने उसे मार लिया होगा, ऐसा समथिंग वो बच्चे के जीवित ना होने का सोच लेते हैं सब। लेकिन उसे सामने साक्षात खड़ा देख के सभी को आश्चर्य होता है। तो उसके मामा जो उसे पर्टिकुलर किसी शब्द से बोलते थे, ताना मारते हुए, वो शब्द कहते हैं, तो उस शब्द से संबंधित सारे ज्ञान को वह अपने मामा के समक्ष रख देता है, बड़े ही बड़े श्लोकों को सामने रख देता है और यह दर्शाता है कि उसमें अब ज्ञान आ चुका है। तो सारे लोग बड़े ही अचंभित हो जाते हैं कि कुछ दिनों में इस व्यक्ति को, इस बालक को कैसे ज्ञान प्राप्त हो गया। तो वही बालक जो है आगे चल के गंगेश उपाध्याय बनता है और तत्व चिंतामणि मानक नामक शास्त्र लिखता है, जो कि न्याय शास्त्र का बहुत ही इंपॉर्टेंट शास्त्र है। आशा करता हूं गंगेश उपाध्याय को आप समझ गए होंगे। इसका अर्थ हमने जान लिया, इसके प्रतिपादक जान लिए, इनके साहित्य को जान लिया। और वात्स्यायन ने, महर्षि वात्स्यायन ने इनका एक अर्थ दिया है या बोलें कि व्याख्या दी है। प्रमाता के द्वारा प्रमेय की वस्तु का ज्ञान करना ही न्याय है। प्रमाता कौन होगा? जिसे ज्ञान प्राप्त होगा। इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। और प्रमेय क्या है? वह ये वस्तु जो है वह प्रमेय होगी। अब इसके बाद देखते हैं कि न्याय दर्शन का जो ज्ञान मीमांसी सिद्धांत है वह क्या कहता है। ज्ञान मीमांसा अर्थात ज्ञान का विश्लेषण करना। न्याय दर्शन में ज्ञान का ही विश्लेषण किया गया है, तर्कपूर्ण विश्लेषण किया है, प्रामाणिकता और अप्रामाणिकता को सिद्ध किया गया है कि क्या यह ज्ञान यथार्थ है या नहीं है, इसी को जानना ही ज्ञान मीमांसा है। तो उसमें प्रमा एवं अप्रमा को हम आगे पढ़ेंगे। सबसे पहले जान लेते हैं कि ज्ञान क्या होता है। किसी भी वस्तु की यथार्थता को ज्ञात करना ही ज्ञान है। ज्ञान का स्वरूप कैसा होता है? ज्ञान में दो व्यक्ति होते हैं, एक तो तुझे जिसे ज्ञान प्राप्त होता है वह ज्ञाता होता है, और जिस वस्तु का ज्ञान प्राप्त होता है वह ज्ञेय होता है। अर्थात ज्ञान की विषय वस्तु जो है वह ज्ञेय होगी। और न्याय दर्शन में आत्मा, क्योंकि ज्ञान जो है आत्मा का गुण है, तो आत्मा को ज्ञेय, ज्ञाता और भोक्ता तीनों माना गया है, क्योंकि आत्मा को ही ज्ञान प्राप्त होगा और ज्ञान का विषय आत्मा हो सकती है, और वह कर्म करेगी तो इसे, इसलिए उसे भोक्ता भी कहा गया है।
तो आत्मा कैसी है? ज्ञाता है, ज्ञेय है, भोक्ता है, तीनों हैं। इसके बाद ज्ञान को पुनः दो भागों में विभाजित किया गया है। अब हमने समझ लिया कि ज्ञान क्या होता है। जैसे कि एक वस्तु है जिसका हमें ज्ञान प्राप्त करना है, तो एक अंधेरे कमरे में एक टेबल रखी हुई है। उस अंधेरे कमरे में आप जाते हैं, आपको कुछ भी दिखाई नहीं देता, अंधकार होता है चारों ओर। अब इसमें ज्ञाता भी है, ज्ञेय भी है वस्तु, लेकिन ज्ञान क्या है? उस वस्तु पर प्रकाश डालना ही ज्ञान है। अर्थात आपको वह वस्तु तब तक नजर नहीं आएगी जब तक उसमें प्रकाश नहीं डाला जाएगा। अंधेरे कमरे में आपको कुछ भी नजर नहीं आएगा, तो वह प्रकाश आपका ज्ञान है जो उस वस्तु को दिखाता है, उसका प्रत्यक्षीकरण कराता है आपको। तो इस प्रकार से ज्ञाता, ज्ञेय और ज्ञान को आप समझ गए होंगे। ज्ञान को पुनः दो भागों में विभाजित किया गया है। एक तो अनुभवजन्य ज्ञान है, दूसरा है स्मृतिजन्य ज्ञान। अनुभवजन्य ज्ञान क्या होता है? आपने अपनी पांचों ज्ञानेंद्रिय और मन से जिसका अनुभव किया, जिस ज्ञान का, वह आपका अनुभवजन्य ज्ञान होगा। लेकिन जिस चीज का, जिस वस्तु का, जिस ज्ञेय का, जिस विषय का आपने ज्ञान अनुभव नहीं किया, जो आपको स्मृति में है, आपने अपने अतीत या किसी और के अतीत से उसकी संभावना व्यक्त की, उसको जाना, तो वह स्मृतिजन्य होगा। स्मृतिजन्य ज्ञान को प्रमा या अप्रमा नहीं कहा जाता, वह एक संभावना होती है केवल। अनुभवजन्य ज्ञान को पुनः दो भागों में विभाजित किया गया, एक है प्रमा और दूसरी है अप्रमा। प्रमा क्या होता है? प्रमा जो है वह यथार्थ ज्ञान है, किसी भी वस्तु का यथार्थ ज्ञान। हमने जो रस्सी, चार्वाक दर्शन में रस्सी और सांप वाला एग्जाम्पल देखा था कि आप एक अंधेरे रास्ते में जा रहे हैं, वहाँ आपको हल्की सी रोशनी आ रही है, रास्ते में एक रस्सी पड़ी हुई है, आप भ्रमवश संशयवश उसे क्या समझ लेते हैं, वहाँ एक सांप पड़ा हुआ है, और डरते डरते आप पास जाते हैं। पास जाके जब देखते हैं तो आपको वह रस्सी नज़र आती है, ना कि सांप नज़र आता है। तो वही यथार्थ ज्ञान है। रस्सी को रस्सी के रूप में देखना और रस्सी को सांप के रूप में देखना वह यथार्थ ज्ञान नहीं है। अयथार्थ ज्ञान जो है उसी को अप्रमा कहा जाता है और यथार्थ ज्ञान को प्रमा कहा जाता है। अब देखते हैं हम कि प्रमा क्या है। यथार्थानुभाव प्रमा, अर्थात हमने तो बात कर ली कि यथार्थ ज्ञान क्या होता है, तो उसी को यहाँ कहा जा रहा है यथार्थ अनुभव जो प्राप्त होता है वही प्रमा है। अनुभव क्या है वह भी हमने देख लिया कि आपको पांच इंद्रिय और मन से जो अनुभव प्राप्त हो वही आपका अनुभव है, ज्ञान है। तो यथार्थ ज्ञान किससे प्राप्त हो रहा है? अनुभव से।
प्रमा का आपको शाब्दिक अर्थ प्राप्त हो गया। अब देखते हैं प्रमा के तीन अंग होते हैं, एक प्रमाता, एक प्रमेय और एक है प्रमाण। प्रमाता क्या होता है? प्रमा के तीन अंग हमने देखा, तो प्रमाता क्या होता है? ज्ञाता, जिसे ज्ञान प्राप्त होता है। किसका ज्ञान प्राप्त होता है? प्रमेय का। प्रमेय क्या है? वह विषय वस्तु, वह ज्ञेय वस्तु है, जिसका ज्ञान प्राप्त होगा वह प्रमेय है। आपने प्रमाता और प्रमेय को, भाई यह वस्तु रखी है, यह प्रमाता है, यह ज्ञेय है, यह ज्ञाता है। क्या ये दोनों सिंपल दोनों के होने से ही ज्ञान प्राप्त हो जाएगा आत्मा को इन दोनों का? तो नहीं, ज्ञाता को सीधे प्रमेय का ज्ञान प्राप्त नहीं होगा यदि उसको थर्ड पार्टी कोई सा, यदि उसको प्रमाण के द्वारा सिद्ध ना किया जाए। भाई प्रमाण के द्वारा सिद्ध करना क्यों ज़रूरी है? वही अंधेरे कमरे का कि भाई ज्ञाता भी है, ज्ञेय भी है, सामने उसका जो लाइट हमने देखा कि लाइट जो प्रकाश डल रहा है ज्ञान के लिए जो है, जैसे ही ज्ञान प्राप्त होगा, हमने देखा जैसे लाइट जलती है तो हमारी जो आंखें हैं, भाई वहाँ लाइट भी है, वहाँ वस्तु भी है, वहाँ ज्ञाता भी है। यदि हमने आंखें बंद कर रखी है तो वहाँ ज्ञान होने का, वहाँ ज्ञाता के होने का, वहाँ के ज्ञेय के होने का कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा, हमें उस वस्तु का ज्ञान प्राप्त नहीं होगा। जैसे ही हम अपनी आंखों से उस वस्तु को देखेंगे, हमें उसका ज्ञान प्राप्त होगा। तो प्रमाता भी ज़रूरी है, प्रमेय भी ज़रूरी है, साथ में प्रमाण अति आवश्यक है। और जो हम आंखों से देख रहे हैं उस वस्तु को, वही हमारा प्रत्यक्ष प्रमाण है। हम जब प्रमाण का कैटेगराइजेशन करेंगे तो हम देखेंगे प्रत्यक्ष प्रमाण क्या होता है। अब इसमें हम देखते हैं कि प्रमा के अंग तो हमने देख लिए, प्रमा को भी चार भागों में विभाजित किया गया है। प्रमा के प्रकार देख रहे थे, प्रमा के चार प्रकार, एक तो प्रत्यक्ष, दूसरा है अनुमिति, तीसरा है शाब्दबोध, चौथा है उपमिति। इन चारों के रिस्पेक्टिव प्रमाण के प्रकार भी होंगे। प्रत्यक्ष के लिए प्रत्यक्ष प्रमाण, अनुमिति के लिए अनुमान प्रमाण, शाब्दबोध के लिए शब्द प्रमाण, उपमिति के लिए उपमान प्रमाण। इस प्रकार हमने प्रमा के अंग क्या हैं, प्रमाता, प्रमेय, प्रमाण, ये तीनों प्रमा के अंग हैं। प्रमा के प्रकार क्या हैं आपके? प्रत्यक्ष, उपमिति, अनुमिति और शाब्दबोध, ये चार प्रकार आपके प्रमा के हैं। उन चार प्रकारों से रिस्पेक्टिव जो हैं प्रमाण के प्रकार भी मिल गए हमको। प्रमाण क्या है हमने देख लिया कि प्रत्यक्ष, अनुमान, उपमान और शब्द, ये इनके प्रमाण के चार प्रकार हैं। अब इसके बाद हम एक एक करके प्रमाण क्या होते हैं उसका अध्ययन करेंगे। प्रत्यक्ष प्रमाण आखिर होता क्या है? प्रत्यक्ष जो शब्द है, दो शब्दों से मिलकर बना है प्रतिधन अक्ष। प्रति का अर्थ होता है सामने, अक्ष अर्थात आंख, मतलब आंखों के सामने जो हो वह प्रत्यक्ष प्रमाण होगा। लेकिन इसे व्यापक तौर पर देखें, व्यापक अर्थ में देखें तो आपकी पांचों ज्ञानेंद्रिय और मन, इनसे जो भी आपको अनुभव प्राप्त होगा वही आपका प्रत्यक्ष प्रमाण है। जैसे कि आप मुझे देख पा रहे हैं, यह आपका प्रत्यक्ष प्रमाण है। और इसी के लिए गौतम ऋषि ने कहा है, इंद्रियार्थ सन्निकर्षोत्पन्न ज्ञानम, अर्थात इंद्रिय एवं अर्थ का सन्निकर्ष उत्पन्न ही ज्ञान है। आपने इंद्रियों से देखा, अनुभव किया और एक अर्थ प्राप्त किया, जो भी अर्थ आपका उत्पन्न हो रहा है वही आपका ज्ञान है, प्रत्यक्ष प्रमाण है वही। अब इसे प्रमाणों का प्रमाण भी कहा जाता है। अब हम देखते हैं जैसे कि वहाँ कहीं एक पेड़ रखा हुआ है, उस पेड़ को जब तक आप अपनी आंखों से नहीं देखेंगे, उसका प्रत्यक्षीकरण नहीं करेंगे, तो आपको वह कैसे प्रमाणित होगा कि वह पेड़ है। आपने आंखें बंद कर रखी है और आप वह पेड़ नहीं देख रहे हैं, तो आप कैसे बोलेंगे कि वहाँ एक पेड़ है? आप जब तक अपनी आंखों से नहीं देखेंगे उसका ज्ञान प्राप्त नहीं कर सकेंगे। यही प्रत्यक्ष प्रमाण है। तो महर्षि गौतम ने जब ये कहा कि इंद्रियार्थ सन्निकर्षोत्पन्न ज्ञानम, तो उसके पश्चात उन्होंने कहा कि भाई इंद्रियों के सन्निकर्ष से जो ज्ञान उत्पन्न हो रहा है वही प्रत्यक्ष है, लेकिन वह जो है भाषा आधारित नहीं होना चाहिए, स्मृतिजन्य नहीं होना चाहिए, अव्यभिचारी होना चाहिए। ऐसा जो ज्ञान प्रस्तुत होगा वही प्रत्यक्ष प्रमाण होगा। अव्यभिचारी अर्थात उसका केवल और केवल एक मीनिंग होना चाहिए, उसके बहुत सारे संबंध नहीं होने चाहिए, बहुत सारी मीनिंग नहीं होनी चाहिए, तो उस ज्ञान को प्रत्यक्ष प्रमाण कहा। अब हम देखते हैं अगला प्रमाण कि अनुमान प्रमाण क्या होता है। हमने प्रत्यक्ष से चीज़ों का दर्शन तो कर लिया, उसको जान लिया, लेकिन प्रत्यक्ष के बाद जो प्रमाण आएगा वह अनुमान होगा। आप बोलते हैं ना, मैंने एज्यूम किया, वही आपका अनुमान प्रमाण है। प्रत्यक्ष द्वारा अप्रत्यक्ष का ज्ञान, जैसे किसी चीज़ को हमने पहले से देख लिया तो उसके बाद जो जो भी घटना होती है उससे संबंधित, तो हम उसका अनुमान लगा लेते हैं कि यह चीज़ें ऐसी हो सकती हैं, तो वही आपका अनुमान है। तो हम इसको एक सबसे पहले एक एग्जाम्पल से देखते हैं कि आप यहाँ कहीं खड़े हुए हैं, सामने एक पर्वत है और पर्वत में जो है कहीं धुआं नज़र आ रहा है आपको, तो वो धुआं नज़र आता है तो आप एज्यूम कर लेते हैं कि वहाँ कहीं ना कहीं आग जल रही होगी। तो आप जो आपने क्या लिया लगाया, यहाँ अनुमान लगाया कि धुआं दिखाई दे रहा है तो वहाँ ज़रूर आग जल रही होगी, वहाँ अग्नि का ज़रूर समावेश होगा।
तो यही आपका अनुमान प्रमाण है। अब इसमें धुआं क्या है? अब अनुमान प्रमाण के लिए भी आवश्यक तीन अंग होते हैं, हेतु, साध्य और पक्ष। जो आपको प्रत्यक्ष रूप से दिखाई दे रहा है, यह धुआं जो है आपका हेतु है। साध्य क्या है? इस अग्नि को आपको पता करना है तो यह आपका साध्य है, इसका प्रत्यक्षीकरण करना है, आपको अनुमान लगाना है इसका। तो अप्रत्यक्ष क्या है? आपका साध्य है, अग्नि है। और प्रत्यक्ष क्या है? हेतु आपका, धुआं आपका प्रत्यक्ष है। और व्याप्ति संबंध, अर्थात इन दोनों के बीच कोई ना कोई ऐसा संबंध होगा जो नियत होगा, साहचर्य होगा, सार्वभौम होगा, अव्यभिचारी होगा, अनौपबाधिक होगा। तो ऐसा संबंध क्या कहलाएगा? व्याप्ति संबंध। तो भाई आखिर इसको व्याप्ति संबंध क्यों कहा गया है? व्याप्ति जो वर्ड है दो शब्दों से बना है, वी धन आपति। वी का अर्थ है विशेष, आपति का अर्थ है संबंध। अर्थात इन दोनों के बीच कोई विशेष संबंध होगा उसे हम कहेंगे व्याप्ति संबंध। तो उस संबंध कैसा होगा? नियत, अर्थात यह हमेशा रहेगा, शाश्वत रहेगा। साहचर्य, अर्थात दोनों साथ में ही आएंगे। जहां आग होगी वहां धुआं जरूर होगा, जहां धुआं होगा वहां जरूर आग होगी। फिर उसके बाद सार्वभौम, सार्वभौम अर्थात हर जगह पे प्रत्येक स्थान पे यह नियम लागू होगा। उसके बाद अव्यभिचारी, अर्थात दोनों के बीच केवल और केवल एक ही संबंध होगा। अनौपबाधिक, अर्थात यह शर्त रहित, बाधा रहित संबंध होगा। कैसे शर्त रहित? कि भाई आप लकड़ी से आग जलाएं तभी धुआं प्राप्त हो, ऐसा जरूरी नहीं। आप पत्तों से आग लगाएं या फिर आप कोयले से आग लगाएं तभी धुआं प्राप्त हो, ऐसा विशेष जो संबंध जो है ऐसा जरूरी नहीं। आप किसी भी चीज़ से अग्नि का प्रज्वलित करें तो वहाँ धुआं प्राप्त होगा हमें, यही आपका अनौपबाधिक है। तो अनुमान के लिए हमने आवश्यक अंग भी देख लिए कि तीन आवश्यक हैं। फिर उसके बाद व्याप्ति संबंध को भी देख लिया डिटेल में कि क्या होता है व्याप्ति संबंध। उसके बाद जो है अब हम देखते हैं कि अनुमान के प्रकार कितने होते हैं, अनुमान को कितने प्रकारों में विभाजित किया गया है। पहला तो प्रयोजन के दृष्टिकोण से, प्रयोजन अर्थात उसका यूज कौन करता है, क्या करता स्वयं करता है उसका यूज या किसी और के लिए करता है, उसके हिसाब से उसे स्वार्थानुमान और परार्थानुमान। स्वार्थानुमान अर्थात स्वयं के अर्थ के लिए, परार्था अर्थात दूसरे के अर्थ के लिए यूज करना। फिर उसके बाद प्राचीन न्याय के दृष्टिकोण से इसे तीन भागों में विभाजित किया गया है। सबसे पहला है पूर्ववत, दूसरा है शेषवत, तीसरा है सामान्यतो दृष्ट।
ये तीन भागों में। फिर उसके बाद हम नव्य न्याय की दृष्टि से देखें तो फिर तीन भागों में विभाजित किया गया है। केवलान्वयी अनुमान, जिसमें इसको या फिर ये बोल सकते हो केवल अन्वयी, तो क्या बना आपका केवलान्वयी। फिर उसके बाद केवल व्यतिरेकी, फिर उसके बाद अन्वय व्यतिरेकी, दोनों को मिला दिया, मिक्स कर दिया। तो आइए हम देखते हैं कि सबसे पहले जो है प्रयोजन के दृष्टिकोण से जो आपको अनुमान प्राप्त होता है वह क्या-क्या है। सबसे पहले है स्वार्थानुमान। स्वार्थानुमान हमने बात की स्व अर्थ के लिए, मतलब कर्ता जो है उस अनुमान का प्रयोग अपने लिए स्वयं करता है। जैसे हमने आग के एग्जाम्पल में देखा कि कर्ता स्वयं देख रहा है कि उस पहाड़ी से धुआं निकल रहा है तो वहाँ आग होगी। तो इसमें तीन वाक्य होंगे भाई। पहला वाक्य क्या हो जाएगा, जैसे उस एग्जाम्पल में हम देखें कि जहाँ जहाँ धुआं है, दूसरा वाक्य वहाँ वहाँ आग है, और तीसरा वाक्य पर्वत पे धुआं चल रहा है। तो इसका अर्थ क्या हुआ कि पर्वत में आग है। तो तीन वाक्य होंगे। फिर उसके बाद देखते हैं परार्थानुमान के लिए। भाई दूसरे के अर्थ के लिए, दूसरे ने आपको कुछ पूछा तो आप उसको बताएंगे, तो पहले इन वाक्य को तो बताएंगे ही बताएंगे, साथ में क्या करेंगे कि उसको किसी एग्जाम्पल से बताएंगे कि भाई आपने चिमनी में देखा है, जैसे इसी आपके एग्जाम्पल में चिमनी में आपने धुआं देखा है, तो जहाँ धुआं है वहाँ आग है, फिर आपको उदाहरण बताना है, फिर जहाँ धुआं है आग है बताएंगे, ऐसे करके आपके पांच वाक्य हो जाएंगे। तो आप स्वार्थानुमान और परार्थानुमान को समझ गए होंगे कि अपने अर्थ के लिए यूज़ करना स्वार्थानुमान। जब आप लिखेंगे तो आप बिल्कुल ऐसा लिखेंगे, क्योंकि स्वार्थानुमान अपने अर्थ के लिए यूज़ करना, कर्ता स्वयं के लिए उस अनुमान का प्रयोग करता है, तो उसमें तीन वाक्यों का प्रयोग करता है। उदाहरण के लिए आप देंगे, पहला वाक्य दे देंगे जहाँ जहाँ धुआं है वहाँ वहाँ आग है, फिर उसके बाद पर्वत में धुआं है इसीलिए पर्वत में आग है। ये आपके तीन वाक्य समाप्त हो गए। फिर उसके बाद जब परार्थानुमान के लिए आप लिखेंगे तो आप शाब्दिक अर्थ लिखिएगा कि परार्थानुमान का शाब्दिक अर्थ है कि दूसरे के अर्थ के लिए, दूसरे की जिज्ञासा शांत करने के लिए अनुमान का प्रयोग करना, वो परार्थानुमान कहलाता है। तो इसमें आप एग्जाम, इसमें पांच वाक्यों का प्रयोग किया जाता है। इसमें जब आप एग्जाम्पल, इसी एग्जाम्पल को देंगे तो आप कहेंगे कि भाई पर्वत में आग है, दूसरा वाक्य पर्वत में धुआं है, तीसरे वाक्य में आप एग्जाम्पल देंगे जहाँ जहाँ धुआं है वहाँ वहाँ आग है। तो जैसे चिमनी में जो खाने, रसोई घर में जो चिमनी होती वहाँ धुआं होती है, अर्थात वहाँ अग्नि ज़रूर होगी। फिर उसके बाद जहाँ धुआं है वहाँ आग है। ऐसे करके आपके पांच वाक्यों में आप दूसरे को निष्कर्ष देंगे।
फिर उसके बाद हम दूसरे कैटेगराइजेशन में आते हैं प्राचीन न्याय के अनुसार। प्राचीन न्याय के अनुसार इसको तीन भागों में, पहला है पूर्ववत, पूर्ववत, दूसरा है शेषवत, तीसरा है सामान्यतो दृष्ट। पूर्ववत अर्थात कार्य के पूर्व आने वाला जो कारण है, यदि वो दिखाई देता है तो हम उसे पूर्ववत अनुमान कहते हैं। अब ये दोनों जो पूर्ववत और शेषवत दोनों जो हैं कार्य कारण सिद्धांत पे निर्भर करते हैं। तो पूर्ववत में क्या होगा भाई, कारण हमें दिखाई दे रहा है और कार्य बाद में आएगा, इसका अनुमान लगाते हैं। जैसे यदि काली घटाएं, काले बादल नजर आते हैं तो आप कहते हैं कि बारिश होने वाली है, ये आपका पूर्ववत अनुमान है। शेषवत में क्या होता है, आपको कार्य तो दिखाई दे देता है लेकिन आप कारण का अनुमान लगाते हैं। कैसे कारण का अनुमान लगाते हैं? जैसे कि कहीं बाढ़ आ गई है तो आप क्या कहते हैं कि ज़रूर कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा बारिश हुई होगी, तो आप क्या कर रहे हैं, कारण का अनुमान लगा रहे हैं। पूर्ववत में क्या कर रहे थे आप, कार्य का अनुमान लगा रहे थे। शेषवत में आप क्या कर रहे हैं, कारण का अनुमान लगाते हैं। और तीसरा है सामान्यतो दृष्ट, <clears throat> अर्थात सामान्य रूप से आप देखते हैं, इसमें कार्य कारण से कोई लेना देना नहीं होता। दो जो कार्य हैं, दो घटनाएँ हैं जो इंडिविजुअल होते हुए भी हमेशा साथ में नजर आती हैं, दोनों में साहचर्यता नजर आती है, तो उसको क्या करते हैं हम, सामान्यतः दृश्य अनुमान लगाते हैं। जैसे कि जिस जानवर के सर पे सींग होता है उसके खुर फटे हुए होते हैं। भाई खुर के फटने का सींग से कोई लेना देना नहीं है, सींग होंगे तभी खुर फटेंगे ऐसा ज़रूरी नहीं है। खुर फटना अर्थात उसमें डिवाइड होते हैं वो। तो क्या होता है, आप शेर के पंजे देखेंगे, आप शेर का खुर जो है वो क्या डिवाइडेड होता है? नहीं, सारे एक साथ होते हैं। आप जैसे देखेंगे गाय के खुर जो हैं फटे हुए रहते हैं, उनमें डिवाइडेड होता है वो। तो ये दोनों जो साथ में साहचर्य रूप से पाए जाते हैं। अब जैसे जिस जानवर का खुर फटा हुआ है हम बोलेंगे ज़रूर इसका सींग होगा, जिसके सींग है उसको कहेंगे कि ज़रूर इसके खुर फटे हुए होंगे, तो वो क्या होगा आपका सामान्यतो, सामान्यतो दृष्ट अनुमान होगा। ये क्या कहता है, जो प्राचीन आपका न्याय है उसके दृष्टिकोण से। अब नव्य न्याय के दृष्टिकोण से पहला क्या है, केवलान्वयी या केवल अन्वयी। इसमें केवल जो भावात्मक उदाहरण हैं उनके आधार पे हम उसको प्रमाणित करते हैं। एक की उपस्थित होने पर दूसरा उपस्थित होता है उसमें, ये आपका केवल अन्वयी या केवलान्वयी अनुमान कहलाता है। तो इसका एग्जाम्पल जैसे हम असर्शन रीज़न में देखते हैं, आप रीजनिंग में कुछ आप क्वेश्चन सॉल्व करते हैं कि स, सभी गाय शेर है, दूसरा वाक्य होता है सभी शेर मानव हैं, तो आप तीसरा निष्कर्ष निकालते हैं कि सभी गाय जो हैं मानव हैं। भाई जो इस प्रकार का निष्कर्ष निकालते हैं आप, हालांकि ये सत्य नहीं है इसका और यहाँ से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन उस एग्जाम्पल के थ्रू जो आप है केवलान्वयी को समझ जाएंगे कि सभी गायें मानव हैं।
तो इस प्रकार के जो निष्कर्ष निकालते हैं भावात्मक रूप से, उसको हम क्या कहेंगे? केवलान्वयी कहेंगे। और जैसे इसका आप दार्शनिक उदाहरण देखना चाहें, जो प्रमेय है वह अभिधेय है और सभी घटक जो हैं वह प्रमेय हैं, अर्थात घटक जो है अभिधेय है। आपने इस तरीके से निकाल लिया। आप एग्जाम्पल के थ्रू समझ गए होंगे कि भाई कोई भावात्मक उदाहरण हो तभी उन दोनों के बीच जो है, जो व्याप्ति संबंध है वह सिद्ध होता है, तो हम उस अनुमान को क्या कहेंगे? केवलान्वयी कहेंगे। अब दूसरा देखते हैं, केवल व्यतिरेकी जो है उसमें क्या कहते हैं कि इसमें निषेधात्मक व्याख्या, निषेधात्मक संबंध बताया जाता है, उससे हम व्याप्ति संबंध के थ्रू अनुमान प्राप्त करते हैं। इसका एग्जाम्पल देखते हैं कि निषेधात्मक रूप से हम जब व्याख्या करते हैं तो कैसे वह हमें अनुमान प्राप्त होता है। सबसे पहले एक स्टेटमेंट आता है कि सभी आत्मा रहित वस्तुएं चेतन रहित है। दूसरा स्टेटमेंट आता है कि जीव जो है चेतन युक्त है। तो आप फाइनल अनुमान क्या लगाते हैं? जीव जो है उसमें आत्मा पाई जाती है। तो आपने पहले जो है निषेधात्मक रूप से बताया कि जिसमें आत्मा नहीं है उसमें चेतन भी नहीं है। फिर दूसरे वाक्य में जीव में चेतन है ये बता दिया, तो हमने अनुमान लगा लिया कि जीव में आत्मा होती है। तो आशा करता हूँ केवल व्यतिरेकी आपको समझ आ गया होगा। अब अन्वय व्यतिरेकी, अब इन दोनों को मिला देंगे तो अन्वय व्यतिरेकी हो जाएगा। जैसे हमने आग का एग्जाम्पल लिया था, जहाँ जहाँ धुआँ है वहाँ वहाँ आग है, तो उसके थ्रू हमने भावात्मक पक्ष हो गया ये। अब इसका निषेधात्मक पक्ष क्या हो जाएगा कि भाई जहाँ जहाँ धुआँ नहीं है वहाँ वहाँ अग्नि नहीं है, तो हम इन दोनों को मर्ज करके अपना अनुमान लगा सकते हैं कि भाई जहाँ धुआँ है वहाँ आग है। तो इस प्रकार से हमने नव्य न्याय के थ्रू जो उसके दृष्टिकोण से जो हमने कैटेगराइजेशन किया वो भी देख लिया कि केवलान्वयी क्या है, केवल व्यतिरेकी क्या है, अन्वय व्यतिरेकी क्या है, दोनों को मिक्स करके। तो अनुमान के जो हैं प्रकार उनको भी हमने देख लिया। अब तक अनुमान प्रमाण देख लिया, प्रत्यक्ष प्रमाण देख लिया। अब हम देखते हैं शब्द प्रमाण क्या है। केवल सार्थक वाक्य ही शब्द प्रमाण होते हैं, अर्थात जिन शब्दों का सत अर्थ होता है, सही अर्थ होता है, वही प्रमाण के रूप में माने जाते हैं। आप्तोपदेश शब्द, अर्थात जो आप्त उपदेश हैं, आप्त वचन हैं, जो सही वचन हैं, प्रमाणित वचन हैं, वही जो हैं शब्द प्रमाण माने जाएंगे। चार्वाक इसे नहीं मानते हैं। शब्द किसके और कैसे होंगे? शब्द जो होंगे आप्त पुरुषों के आप्त वचन होंगे और वेदों के वैदिक वचन होंगे। और आप्त वचन कैसे वचन होते हैं? आप्त वचन ऐसे होते हैं कि जो आप्त पुरुष होते हैं, आप्त पुरुष अर्थात जिनकी बातों को सत्य माना जाता है, जिनकी बातों को प्रमाणिक माना जाता है, वह आप्त पुरुष होते हैं और उनके वचन जो हैं आप्त वचन कहलाते हैं। और वैदिक वचन को सीधे शब्द सह, वैदिक शब्दों को और वाक्यों को शब्द प्रमाण माना जाता है। विश्वसनीय व्यक्ति कौन होता है? जो ये आप्त पुरुष की बात कर रहे हैं, जो विश्वसनीय व्यक्ति की बात कर रहे हैं, वह कौन होता है? आपके साधु, संत, डॉक्टर, आपके गुरुजन, आपके मित्र, ये सारे जो हैं ऐसे विश्वसनीय व्यक्तियों को ही आप्त पुरुष कहा जाता है और उनके वचनों को ही आप्त वचन कहा जाता है। आपने देख लिया कि शब्द प्रमाण एक्चुअल में है क्या चीज़। भाई किसके वचनों को हम शब्द प्रमाण मानते हैं? भाई आप्त पुरुष जो कि सत्य कहते हैं, भाई जो मृदुभाषी होते हैं, दयालु होते हैं, जिनके वचनों में सत्यता होती है, वह सारे आप्त पुरुष हो गए। अब देखते हैं कि उनके प्रकार क्या हैं। सबसे पहले उनका कैटेगराइजेशन किया गया है स्रोत के आधार पर। स्रोत के आधार पर लौकिक और वैदिक दो भागों में विभाजित किया गया है। और दूसरा है विषय के आधार पर। विषय के आधार पर ऐसे जो दृष्ट रूप में हैं और जो दृष्ट रूप में नहीं है, तो दृष्ट और अदृष्ट इन दो रूपों में विभाजित किया गया है। लौकिक में क्या आएगा आपका? लौकिक में आ जाएंगे आपके आप्त पुरुष के आप्त वचन। तो लौकिक में क्या क्या आ जाएंगे आपके आप्त वचन जो होते हैं वह सारे आपके लौकिक स्रोत में आ जाएंगे। तो संत, महात्मा, साधु, दयालु व्यक्ति, डॉक्टर, गुरु और मित्र, ये सारे आपके लौकिक जो हैं वह शब्द प्रमाण होंगे और ये इनको क्या कहा जाएगा? आप्त वचन कहा जाएगा। और वैदिक में क्या आएंगे आपके? वैदिक में जो भी वेद से संबंधित वाक्य हैं, शब्द हैं, वो सारे आ जाएंगे। अब दृष्ट और अदृष्ट में हम देखें तो दृष्ट में क्या आ जाएगा? जिसको आप जाकर, जिसका आप प्रत्यक्ष अनुभव कर सकते हैं वह आपके दृष्ट में आएगा, जिसका आप प्रत्यक्ष अनुभव नहीं कर सकते हैं वह अदृष्ट आएगा। प्रत्यक्ष अनुभव ऐसा नहीं कि सिर्फ देखकर आपकी पांचों ज्ञानेंद्रिय और मन से अनुभव करेंगे तो आपको दृष्ट मिलेगा, और उनका अनुभव नहीं हो पाएगा पांचों ज्ञानेंद्रियों से तो वह अदृष्ट होगा। तो दृष्ट में क्या है, इसका एक एग्जाम्पल देखते हैं कि सपोज आज स्कूल में छुट्टी है, तो आप जाकर उसे देख सकते हैं कि छुट्टी वाकई में है या नहीं है। भाई आगरा में ताजमहल है, आपके किसी फ्रेंड ने कहा या आपके गुरुजन ने कहा, बड़ों ने कहा, तो आप उसे मान लेते हैं। क्यों? क्योंकि उसको आप जाकर देख सकते हैं आगरा में ताजमहल है या नहीं है। उस वो क्या होंगे, सारे आपके दृष्ट होंगे। अब अदृष्ट में किनको रखा जाता है? जैसे आपने स्वर्ग देखा, नरक देखा, नहीं देखा, आपने सुख दुख का अनुभव तो कर लिया, लेकिन आपने क्या आत्मा देखी? नहीं देखी, तो वो क्या हो जाएंगे? अदृष्ट शब्द हो जाएंगे। आपकी जितने भी पारलौकिक सत्ताओं का जो अनुभव होता है वह सारे आपके अदृष्ट में आएंगे। स्वर्ग, नरक, आत्मा, परम तत्व, ये सारे जो हैं आपके अदृष्ट में आ जाएंगे। तो आशा करता हूं कि आपको शब्द प्रमाण का जो कैटेगराइजेशन है वह समझ आ गया होगा। अब इसके बाद देखते हैं हम उपमान प्रमाण। उपमान प्रमाण अर्थात जो उपमा पर आधारित हो, तुलनात्मक हो, सादृश्यता पर आधारित हो। आप ये सादृश्यता पर आधारित है। कहीं-कहीं जो कुछ दर्शन हैं उपमान प्रमाण को कोई प्रत्यक्ष का अंग मान लेता है, कोई अनुमान का अंग मान लेता है, लेकिन न्याय में इसे इंडिविजुअल माना गया है। उपमान प्रमाण में जब आप किसी का प्रत्यक्ष पहले ही कर चुके होते हैं तो उससे सादृश्यता जो है आपको जो दिखाई देती है वही उपमान प्रमाण कहलाती है। उस जैसे कि हम देखें यहाँ एक हिरण को आप पहले से देखे हुए हैं और हिरण के जैसा दिखने वाला दूसरा जो जानवर है वह कैसा होगा आपका? काला हिरण होगा। इसी में हम दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं कि एक व्यक्ति है जिसने गाय को देखा हुआ है, वह नील गाय को भी देखा है, उसे भी जानता है। वह क्या कहता है दूसरे व्यक्ति को कि भाई आप जंगल जा रहे हैं तो आपको गाय के समान एक और जानवर नज़र आएगा, तो वह क्या होगा आपका? नील गाय होगी देखना। तो वह व्यक्ति जंगल जाता है, गाय को तो उसने देखा हुआ है, देखता है कि गाय के सदृश जो है एक और जानवर नज़र आता है, तो वह क्या है, अनुमान लगा लेता है कि हाँ ज़रूर ही वह नील गाय है। तो इसमें क्या है, चार बातें होनी चाहिए जो आपके उपमान प्रमाण के लिए। कौन सी चार बातें होनी चाहिए? सबसे पहले तो वो शब्द प्रमाण जो है आप्त वचन होना चाहिए कि भाई कोई आप्त पुरुष है वो आप्त वचन देगा कि हाँ वो ज्ञान दे रहा है कि भाई गाय के सदृश दिखने वाला जो जानवर है वह जो है नील गाय है। दूसरा जो है व्यक्ति जो है जाकर उसे देखता है, उसका प्रत्यक्षीकरण करता है। तीसरा वह जो है जाकर उसके मन में स्मृति में जो है उसके जो शब्द होते हैं। और चौथा वह फाइनल अनुमान लगा लेता है। अब आपने अनुमान प्रमाण को तो जान लिया।
अब इस तरीके से आपकी जो है प्रमा का पोर्शन जो है वह समाप्त होता है। प्रमा के पश्चात जो है हम अब अप्रमा को देखते हैं। यथार्थ ज्ञान तो देख लिया, अब यह अयथार्थ ज्ञान क्या होता है, अप्रमा क्या होती है। अप्रमा अर्थात जब हम रस्सी को रस्सी रूप में नहीं देख रहे थे, यथार्थ रूप में नहीं देख रहे थे, वही हमारी अज्ञानता थी, वही हमारी अप्रमा थी। तो अयथार्थ जो ज्ञान है वही अप्रमा है। किसी वस्तु में अन्य वस्तु का ज्ञान प्राप्त करना, हमने रस्सी में सांप का ज्ञान प्राप्त कर लिया, वही अप्रमा है। हमें वहाँ भ्रम की स्थिति पैदा हुई। भ्रम और संशय दो अलग-अलग चीज़ें हैं, याद रखिएगा। संशय है, आपको शक है किन्हीं दो वस्तुओं में, आपके पास जैसे एग्जाम में चार एग्जाम्पल आते हैं, तो उन चार में से सपोज आप किसी दो में बहुत कंफ्यूज रहते हैं, या तो ये हो सकता है या तो ये हो सकता है, वह आपका संशय है। लेकिन किसी वस्तु को आप टेबल को टेबल ना समझ के सोच रहे हैं कि नहीं भाई ये तो कुर्सी है, तो वो आपका भ्रम है। जैसे रस्सी को आप सांप समझे, वो आपका भ्रम है। तो आप संशय और भ्रम में आप डिफरेंस समझ गए होंगे। तो यहाँ संशय से भरा ज्ञान जो है और भ्रम से भरा ज्ञान जो है वह अप्रमा है। प्रमाता में ऐसे गुण की कल्पना करना जो उसमें है ही नहीं। भाई प्रमाता में हमने किसकी कल्पना कर ली? प्रमाता अर्थात प्रमाता अर्थात जिसको ज्ञान प्राप्त हो रहा है, तो वो ज्ञाता जो है, प्रमाता जो है, प्रमेय में ऐसे गुण की कल्पना करता है, उस ज्ञेय वस्तु में ऐसे गुण की कल्पना करता है जो उसमें है ही नहीं। जैसे सांप में, जो ऐसे रस्सी में सांप का गुण है ही नहीं, तो वह क्या करता है, वहाँ उसमें भ्रम की संशय की स्थिति, दोनों की स्थिति पैदा हो जाती है। तो उस भ्रम की स्थिति के कारण वह उसे रस्सी को सांप समझता है, तो उसने सांप के गुण की कल्पना की, तो ऐसा अप्रमा में होगा। अप्रमा में संशय या भ्रम की स्थिति होती है, यहाँ दोनों की स्थिति हो सकती है बताया। उदाहरण ने हमने देख लिया रस्सी को सांप समझते जो हैं। फिर उसके बाद देखेंगे हम अप्रमा को समझने के बाद कि असत्कार्यवाद क्या होता है। हमने ज्ञान मीमांसी रूप देख लिया न्याय दर्शन का। ज्ञान मीमांसी रूप में प्रमा क्या है, अप्रमा क्या है। प्रमा से हमने प्रमाण को देख लिया, प्रमाण के प्रकारों को देख लिया, प्रमा के प्रकारों को देख लिया, फिर सबका कैटेगराइजेशन भी देख लिया। फिर अब देखते हैं असत्कार्यवाद क्या है। असत्कार्यवाद न्याय दर्शन का कार्य कारण सिद्धांत है। कैसे कार्य कारण सिद्धांत है भाई? ये जो हर किसी कार्य का एक न एक कारण होता है, उसे कार्य कारण सिद्धांत कहा जाता है। सभी दर्शन इस सिद्धांत को मानते हैं।
सांख्य दर्शन में जो सत्कार्यवाद बताया गया है कि भाई प्रत्येक वस्तु का कोई ना कोई कारण होगा और उस कारण में वह कार्य पहले से विद्यमान होता है, यह सत्कार्यवाद है सांख्य दर्शन का। जस्ट उसका ऑपोजिट है असत्कार्यवाद। असत्कार्यवाद में न्याय दर्शन का जो असत्कार्यवाद है कहता है कि भाई वो जो कार्य है कारण में पहले से विद्यमान नहीं होता है, वह तो एक नई रचना है, वह एक नई रचना है। इसके कारण ही इसे आरंभवादी सिद्धांत भी कहा जाता है कि भी हर कार्य का एक नया आरंभ होता है, इसलिए उसे आरंभवादी सिद्धांत कहा गया। अब इसमें हम आगे देखेंगे कि कारण का स्वरूप कैसा होना चाहिए, कार्य का स्वरूप कैसा होना चाहिए, क्योंकि भाई एक विशेष रूप से ही कारण होगा तभी कार्य पैदा होगा, सभी कारणों से कार्य पैदा नहीं होगा। असत्कार्यवाद की सिद्धि हेतु न्याय दर्शन ने क्या-क्या तर्क दिए हैं, तो आप आरंभवादी सिद्धांत समझ गए, कार्य कारण सिद्धांत क्या है वह समझ गए। अब हम देखते हैं कि कारण का स्वरूप क्या होता है। कारण का स्वरूप वह है जिसके बिना कार्य की उत्पत्ति संभव ना हो, अर्थात ऐसा कारण जिसके बिना कार्य हो ही नहीं सकता, जिसके बिना आप कार्य को प्राप्त ही नहीं कर सकते, वह क्या होगा आपका? न्याय दर्शन के अनुसार वही कारण होगा। अब इस कारण के लक्षण क्या-क्या बताए हैं न्याय दर्शन में देखें। वह तात्कालिक पूर्ववर्ती होगा, अर्थात वह बिल्कुल जैसे घड़े का एग्जाम्पल हमने देखा है तो उस घड़े का निर्माण करता है कुम्हार करता है। कुम्हार किससे करता है? मिट्टी से करता है। तो जो वो कुम्हार है जस्ट पूर्व में उसके रहता है कि कुम्हार ही घड़े का निर्माण करता है, तो तात्कालिक पूर्ववर्ती कारण कौन है उसका? कुम्हार है। तो वह नियत हमेशा कुम्हार ही उसका निर्माण करता रहेगा, नियत सदैव ही रहेगा, तो वह उसका नियत भी कारण भी होना चाहिए और अन्यथा सिद्ध रहित होना चाहिए। वह अन्य कारणों से संबंधित नहीं होना चाहिए। जो अन्य कारण साथ में होते हैं उसके वो हो सकते हैं, और एक गुण हो सकता है, साथ में उत्पन्न अन्य कार्य हो सकते हैं, नित्य द्रव्य हो सकते हैं, पूर्ववर्ती वस्तु होती हैं। इसको हम एग्जाम्पल से समझते हैं कि एक मिट्टी है, मिट्टी से हमें घड़े का निर्माण करना है। अब सत्कार्यवाद जो है सांख्य दर्शन का, वह कहता है कि मिट्टी में पहले से ही घड़ा है तो वह उसका कारण है। लेकिन असत्कार्यवाद क्या कहता है कि मिट्टी में घड़ा पहले से उत्पन्न नहीं है, जो कुम्हार है वह उसका निमित्त कारण है और वह उसको घड़े का मिट्टी से निर्माण करता है। तो असत्कार्यवाद और सत्कार्यवाद में एक थोड़ा सा भेद भी समझ गए होंगे। जब हम सांख्य दर्शन में सत्कार्यवाद पढ़ेंगे तो आपको भेद पूरी तरीके से क्लियर हो जाएगा। तो जो कुम्हार है उसका तात्कालिक पूर्ववर्ती कारण है, ठीक है, फिर वह उसके साथ हमेशा मौजूद रहता है जब तक वह बन नहीं जाता। फिर उसके बाद अन्यथा सिद्ध रहित में देखते हैं, कुम्हार जिस डंडे से उस चाक को घुमाता है, अर्थात वह पहिए को जो घुमाता है, उस डंडे का कलर क्या है, उसे क्या मतलब है? उसे कोई मतलब नहीं। फिर कारण का कारण, अर्थात कुम्हार जो कारण है, कुम्हार से संबंधित कारण, जैसे कुम्हार के पिता, कुम्हार का जन्म किसके कारण हुआ है? उसके पिता के कारण हुआ है। कुम्हार के पिता अर्थात कारण का कारण, उसे कोई मतलब नहीं होता। तो कारण का कारण जो है वह भी अन्यथा सिद्ध रहित होगा। फिर उसके बाद देखते हैं साथ में उत्पन्न कार्य। जब हम घड़े का निर्माण करते रहते हैं तो घड़े के निर्माण में बीच बीच में जो आवाज़ें आते रहती है, चाहे वह किसी की भी आवाज़ हो, टक टक आवाज़ें हों या फिर वेस्ट आपका मटेरियल हो, वह सारे क्या हैं, साथ में उत्पन्न कार्य हैं। उसका क्या घड़े के निर्माण से संबंध है? यदि वो आवाज़ें ना आए या वो वेस्ट मटेरियल ना निकले तो क्या उसका संबंध, कुछ संबंध होगा? उसका कोई प्रभाव पड़ेगा घड़े के निर्माण पे? नहीं पड़ेगा। तो वो भी क्या होंगे, अन्यथा सिद्ध रहित होंगे। फिर नित्य द्रव्य जो हैं, जैसे आकाश में बादल किस कलर का है, आकाश में बादल यदि सफ़ेद कलर का है या काले रंग का है, उससे घड़े के निर्माण से कोई लेना देना नहीं है, तो वह भी अन्यथा सिद्ध रहित होगा। पूर्ववर्ती वस्तु अर्थात जो कुम्हार का गधा है वो खड़ा हुआ है एक जगह, तो वो क्या घड़े के निर्माण में सहयोग प्रदान कर रहा है, या उसका कोई प्रभाव पड़ेगा, या वो ना खड़ा हो तो भी उसका कोई प्रभाव पड़ेगा? नहीं पड़ेगा, तो वो भी अन्यथा सिद्ध रहित होंगे। अर्थात कारण के लक्षण हमने देख लिए एग्जाम्पल से भी कि तात्कालिक पूर्ववर्ती होना चाहिए, नियत या सदैव होना चाहिए, अन्यथा सिद्ध रहित होना चाहिए। अर्थात उनके जो अन्य गुण हैं उसके कारण के कारण जो हैं और साथ में उत्पन्न कार्य हैं, नित्य द्रव्य हैं या पूर्ववर्ती वस्तु है, उनका कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता, उनको कारण में नहीं गिना जाएगा। अब कारण के लक्षण आप समझ गए होंगे। अब कारण के भेद क्या होते हैं? हमने देखा कि जिस सामग्री से, जैसे मिट्टी से घड़े का निर्माण हुआ तो वह उपादान कारण होगा, समवायी कारण होगा। अर्थात वह सामग्री जिससे कार्य का निर्माण होना है वह आपका समवायी कारण होगा, उसको हम उपादान कारण भी कहते हैं। फिर असमवायी कारण होगा कि भाई उसके जो गुणधर्म हैं, उस मिट्टी के गुणधर्म जो भी हैं वह उसके क्या होंगे, असमवायी कारण होंगे। अर्थात समवायी कारण के जो भी गुणधर्म हैं, गुण हैं, वह आपके असमवायी कारण होंगे। निमित्त कारण, हमने देखा कुम्हार जो है निमित्त कारण है, जो उसको शक्ति प्रदान कर रहा है, किसे? आपके समवायी कारण को शक्ति प्रदान कर रहा है और उसे कार्य रूप में परिणित कर रहा है, वह उसका आपका निमित्त कारण होगा। कारण के आपने भेद भी देख लिया। अब हम देखते हैं कि कार्य का स्वरूप क्या होगा, कार्य जो उत्पन्न हो रहा है उसका स्वरूप क्या होगा। कारण सामग्री से जिस वस्तु की उत्पत्ति हो, ये तो हम जान लिए हैं कि भी समवायी जो कारण है उससे जिस वस्तु की उत्पत्ति हो रही है वही आपका कार्य होगा। कार्य कारण का उत्तरवर्ती होता है, अर्थात जो कारण के पश्चात जो उत्पन्न हो, मिट्टी के पश्चात घड़ा उत्पन्न हो रहा है, अर्थात कारण का उत्तरवर्ती है वो।
कार्य की उत्पत्ति के पूर्व में अभाव होता है, इसका बिल्कुल अभाव होता है। हमने जैसे बात की थी कि सत्कार्यवाद में मिट्टी के अंदर ही घड़े को माना जाता है कि मिट्टी के अंदर पहले से घड़ा मौजूद था, लेकिन असत्कार्यवाद क्या कहता है, कार्य की उत्पत्ति के पूर्व जो आपका घड़ा था वह मिट्टी में था ही नहीं, उसका अभाव था। क्या कहा गया है? प्रागभाव कहा गया है। वह जो प्रागभाव है, प्राग अभाव, अर्थात पहले उसका अभाव था, बाद में उसका भाव उत्पन्न हो गया मिट्टी में। मिट्टी में घड़े का अभाव था जिसे कुम्हार ने भाव में परिवर्तित कर दिया। कार्य क्या होता है? प्राग भाव का प्रतियोगी होता है, अर्थात प्राग भाव जो है, पहले से जो अभाव है उसको भाव में परिवर्तित होना ही उसकी प्रतियोगी जो गुण है उसको सिद्ध करता है। तो कार्य कैसा होता है? प्राग भाव प्रतियोगी होता है। प्राग भाव से आप ऐसे समझ लीजिएगा माइंड में डालने के लिए, वो अभाव से प्रतियोगिता करते हुए आगे निकल जाता है और उसका भाव उत्पन्न हो जाता है। फिर कार्य के होने से अभाव नष्ट हो जाता है, वही बात की गई है कि कार्य जैसे उत्पन्न हुआ तो मिट्टी में घड़े का अभाव समाप्त हो गया, आपके मिट्टी से घड़े का निर्माण हो गया। इस प्रकार से आपने कार्य का स्वरूप भी देख लिया। आपने देख लिया कि कारण जो है, कैसे कारण होंगे तो जिनसे आपके कार्य की उत्पत्ति होगी। कार्य जो उत्पत्ति हो रहा है उसका स्वरूप कैसा होगा। कारण का स्वरूप देख लिया, कार्य का स्वरूप देख लिया। आपका अब घड़ा बन के तैयार हो चुका है। अब लेकिन बहुत सारे लोगों ने इस पे आक्षेप लगाया कि भाई असत्कार्यवाद गलत है। तब उसको सही सिद्ध करने के लिए न्यायिकों ने क्या-क्या तर्क दिए वो देखते हैं कि भाई यदि कार्य पहले से ही विद्यमान था तो उसे कारण के समान दिखाई देना चाहिए, अर्थात जो चीज़ें पहले से ही उसमें हैं, मिट्टी में जैसे घड़ा पहले से ही है तो दोनों को सेम दिखाई देना चाहिए, अलग-अलग क्यों दिखाई देते हैं? एक मिट्टी रखी हुई है, एक घड़ा रखा हुआ है, क्या दोनों समान दिखाई देते हैं? नहीं दिखाई देते, ऐसा न्यायिकों का कहना है। फिर यदि कार्य पहले से ही विद्यमान था तो उसे निमित्त कारण की आवश्यकता नहीं होनी चाहिए। भाई यदि पहले से है, इस बारे में हमने थोड़ी सी चर्चा की थी कि मिट्टी से यदि घड़ा पहले ही है तो भाई फिर कुम्हार की आवश्यकता क्यों है? कुम्हार क्या करेगा उस घड़े को? तो भाई आप भी ले सकते हैं सीधे। तो यदि निमित्त कारण की आवश्यकता है आपको, कुम्हार की आवश्यकता है मिट्टी से घड़े बनाने के लिए, इसका मतलब है उसका निर्माण हो रहा है, तो वह कैसे ही पहले से हो सकता है? तो यह असत्कार्यवाद ही होगा। यदि कार्य पहले से ही विद्यमान था तो कार्य उत्पन्न हुआ ऐसा नहीं कहा जा सकता। मतलब भाई जो चीज़ पहले से है उसको आप कैसे बोलेंगे उत्पन्न हुआ है? सपोज ये बॉटल यहीं पे रखी हुई है तो मैं थोड़ी ना बोलूँगा कि भाई ये उत्पन्न हुआ है, यहाँ यहाँ पैदा हुआ है। तो भाई आपके मिट्टी में वो यदि पहले से घड़ा है तो मैं कैसे कह सकता हूँ कि घड़े का निर्माण हुआ है, घड़ा उत्पन्न हुआ है, उसका नव निर्माण हुआ है, उसका आरंभ हुआ है, तभी हम कह सकते हैं कि घड़े का निर्माण हुआ है। तो यहाँ से उन्होंने उसको डिनाई कर दिया। व्यवहार स्तर पर कार्य एवं कारण में भेद कर सकते हैं। आप मिट्टी को व्यवहारिक तौर पे वो कहते हैं कि ठीक है, आप लोग कहते हैं तो मिट्टी को सामने रखिए, घड़े को सामने रखिए, दोनों में भेद ऐसे ही नजर आ जाएगा, दोनों सेम नहीं हो सकते हैं। यदि कार्य पहले से ही विद्यमान था तो दोनों के लिए एक ही शब्द प्रयोग करते हैं। भाई मिट्टी के लिए मिट्टी को यूज़ कर रहे हैं आप, घड़े के लिए घड़े को यूज़ कर रहे हैं, दोनों या तो घड़ा बोल लीजिए दोनों को, या दोनों को मिट्टी बोल लीजिए, दोनों के लिए आप अलग-अलग शब्द क्यों यूज़ कर रहे हैं? ये असत्कार्यवादियों का, न्यायिकों का कहना था। यदि कार्य पहले से ही विद्यमान था तो दोनों का प्रयोजन भी एक ही होता। भाई आपको ठंडा पानी पीना है, आप घड़े का उपयोग इसलिए करते हैं, तो आप मिट्टी में पानी डालिए, उस-, वो ठंडा हो जाएगा, उसे पी लीजिए। भाई उनका कहना है यदि दोनों एक ही हैं, दोनों पहले से ही उसमें विद्यमान हैं, तो दोनों के गुणधर्म सेम होंगे, दोनों का प्रयोजन सेम होगा, तो हम जो हैं उनका जो कार्य है, उनका कर्म जो है अलग-अलग क्यों करते हैं? इस प्रकार से असत्कार्यवादियों ने, न्यायिकों ने जो है सत्कार्यवाद को गलत बताते हुए अपने सत्कार्यवाद को सही बताया और उनको सिद्ध किया। अब जो है हम इनसे संबंधित प्रश्नों को देख लेते हैं कि भाई क्या-क्या क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, क्या-क्या क्वेश्चन पूछा गया है। सबसे पहले देखते हैं न्याय दर्शन में प्रमा क्या होती है। प्रमा जो यथार्थ ज्ञान होता है, इसे आप 2 नंबर पे, 4 नंबर पे, 8 नंबर पे सभी पे लिख सकते हैं। प्रमा क्या होती है, 2 नंबर पे पूछा जाए तो भाई यथार्थ ज्ञान होता है, उसका एग्जाम्पल दे दीजिए। 4 नंबर पे पूछा जाए तो उसके अंग बता दीजिए, प्रमा, प्रमाता हो गया, प्रमेय हो गया और प्रमाण हो गए। फिर उसके बाद जो है 8 नंबर पे पूछा जाए तो उसको थोड़ा सा इलेबरेट करके लिख लीजिए। न्याय दर्शन में अप्रमा क्या है, जो अयथार्थ ज्ञान है उसको आप अप्रमा बता दीजिए और रस्सी का एग्जाम्पल दे दीजिए। जो सांप समझ रहे हैं वही अप्रमा है। संशय भ्रम की स्थिति जो आती है, इसको भी आप 2 नंबर 4 नंबर पे लिख सकते हैं। न्याय दर्शन में अनुमान की परिभाषा बताइए, उनके क्या प्रकार हैं। अनुमान, अनुमान की परिभाषा बताते हुए आप क्या करेंगे, अनुधनमान, अनु अर्थात पश्चात, मान अर्थात ज्ञान, पश्चात का ज्ञान, किसके पश्चात का ज्ञान, पूर्व के पश्चात का ज्ञान, प्रत्यक्ष के पश्चात का ज्ञान, उसकी परिभाषा आप उसको परिभाषित करिएगा, एग्जाम्पल दीजिएगा, उसके प्रकार बताइएगा, तीनों दृष्टिकोण से जो आपके प्रकार हैं जो उसको बताइएगा कि भाई नव्य दृष्टिकोण से क्या है, प्राच्य दृष्टिकोण से क्या है और प्रयोजन दृष्टिकोण से क्या है, इन तीनों को बता दीजिएगा, उनके प्रकार क्या हैं। न्याय को परिभाषित कीजिएगा। न्याय इसे आप 2 नंबर पे, 4 नंबर पे, 8 नंबर पे, परिभाषा सिर्फ लिखना है तो आप 2 नंबर पे, यदि ज़्यादा नंबर पे आए तो परिभाषा के पश्चात जो है आपका न्याय के अंदर जो है ज्ञान के बारे में भी लिख दीजिएगा। आप जो है प्रमा के अंग बताइए। प्रमा के आपके कितने अंग होते हैं? तीन अंग हमने जैसे चर्चा की, प्रमाता, प्रमेय और प्रमाण, तीनों को बताइएगा। दो नंबर के अकॉर्डिंग सिर्फ एक एक लाइन लिख लीजिएगा। चार नंबर में फिर थोड़ा सा एलेबरेट करके लिखेगा। अधिक से आए तो फिर आप उसको और बढ़ा कर लिखिएगा। प्रमाण के प्रकार बताइए, चारों प्रमाण के प्रकार को बता दीजिएगा। न्याय के अनुसार न्याय दर्शन ने चार प्रमाण को माने हैं, प्रत्यक्ष प्रमाण, अनुमान प्रमाण, उपमेय प्रमाण और शब्द प्रमाण, सॉरी उपमान प्रमाण लिखिएगा। प्रत्यक्ष प्रमाण को समझाइए। प्रत्यक्ष प्रमाण को आप बता दीजिएगा एग्जाम्पल के साथ। आंखों से वृक्ष देखने वाला जो एग्जाम्पल है, आप, आपको वो एनिमेटेड एनिमेशन के थ्रू इसलिए बताया जाता है कि ताकि आप जब उसे याद करें तो वो एनिमेशन याद आए। आंख और वृक्ष आपको नज़र आएंगे तो आपको प्रत्यक्ष प्रमाण सीधे नज़र आ जाएगा। आपको जब गाय और नील गाय नज़र आएगी, हिरण और काला हिरण नज़र आएगा तो आपको उपमान प्रमाण का याद आ जाएगा। आप जब भी अनुमान प्रमाण के बारे में सोचेंगे तो आपको बिल्कुल एक व्यक्ति खड़ा हुआ नज़र आएगा जो सामने धुआं देख रहा है पहाड़ के सामने। तो इस प्रकार से उन चीज़ों को याद करिएगा, उन फोटोज़ को याद करिएगा तो आप सारी चीज़ों को लिख सकते हैं। प्रत्यक्ष प्रमाण को समझाइए, ये हो गया। अनुमान प्रमाण को समझाइए, उसके प्रकार कितने हैं। अनुमान प्रमाण के प्रकार जो हैं वो हमने देख लिया कितने हैं, क्योंकि ये पहले भी पूछा जा चुका है एग्ज़ाम में। शब्द प्रमाण को समझाइए, शब्द प्रमाण को समझाना है, दो नंबर पे आए तो आप आप्त वचनों की बात करिएगा, वैदिक वचनों की बात करिएगा, उन शब्दों को जो है प्रमाण रूप में माना जाता है। अब चार नंबर पे आए तो उसको थोड़ा सा बढ़ा कर लिखिएगा, और यदि आठ नंबर पे आता है तो आप बिल्कुल उनका कैटेगराइजेशन कीजिएगा। व्याप्ति संबंध क्या है? आपका हेतु और साध्य के बीच जो संबंध होता है, विशेष संबंध, उसे व्याप्ति संबंध कहा जाता है। व्याप्ति जो है दो शब्दों से मिलकर बना है। विधनाप्ति का अर्थ होता है वि अर्थात विशेष और आपति अर्थात संबंध। विशेष संबंध को व्याप्ति संबंध कहा जाता है। उपमान प्रमाण क्या है? उपमान प्रमाण वही तुलनात्मक, आप बिल्कुल गाय और नील गाय का याद करिएगा, लिख लीजिएगा। ये भी आप दो नंबर पे, चार नंबर पे, आठ नंबर पे बता दीजिएगा। असत्कार्यवाद को समझाइए, असत्कार्यवाद को समझाइए तो कार्य कारण सिद्धांत है। फिर उसके बाद यदि केवल दो नंबर पे होता है तो यह कार्य कारण सिद्धांत है। इसके अनुसार कार्य पहले से ही कार्य में कारण में उपस्थित नहीं होता है, वह एक नवीन संरचना होती है, रचना होती है, और इसे आरंभवाद का सिद्धांत भी कहा जाता है। सत्कार्यवाद दो नंबर पे, चार नंबर पे, फिर उसके बाद आप और इलेबरेट करिएगा। आठ नंबर पे आप पूरा जो ये सारी चीज़ें हैं आप इन चारों को संक्षिप्त रूप में बताइएगा। यदि आपको पंद्रह नंबर पे पूछा जाता है तो कारण का स्वरूप, कार्य का स्वरूप, असत्कार्य की सिद्धि हेतु तर्क, इसे पूरा लिखिएगा। इस प्रकार आपका आज न्याय दर्शन समाप्त होता है। इसके बाद हम वैशेषिक दर्शन को देखेंगे तो आपका न्याय और वैशेषिक इन दोनों का जो की जो जोड़ी है वह समाप्त हो जाएगी। धन्यवाद।